नहूम अध्याए एक से तीन अध्याए एक एक नीनवे के विशय में भारी वचन एलकोश वासी नहूम के दर्शन की पुस्तक नीनवे के विरुद्ध परमेश्वर का क्रोध दो यहोवा जल उठने वाला और बदला लेने वाला ईश्वर है यहोवा बदला लेने वाला और जलजला हट करने वाला है यहोवा अपने द्रोहियों से बदला लेता है और अपने शत्रूओं का पाप नहीं भूलता तीन यहोवा विलंब से क्रोध करने वाला और बड़ा शक्तिमान है वदोशी को किसी प्रकार निर्दोश न ठहराएगा यहोवा बवंड़ और आंधी में होकर चलता है और बादल उसके पावों की धूल है चार उसके घुलकने से महान सूख जाते हैं और समुद्र भी निर्जल हो जाता है बाशान और करमिल कुमहलते और लबानों की हरियाली जाती रहती है पाँच उसके स्पर्ष से पहार काव उठते हैं और पहारियां गल जाती है उसके प्रताप से पृत्वी वरं सारा संसार अपने सब रहने वालों समेथ थर्थरा उठता है 6. उसके क्रोध का सामना कौन कर सकता है और जब उसका क्रोध भढ़कता है तब कौन थहर सकता है उसकी जलजलाहट आग के समान भढ़क जाती है और चटाने उसकी शक्ती से फटफट कर गिरती है साथ यहोवा भला है, संकट के दिन में वह द्रिल गड़ थहरता है और अपने शर्नागतों की सुधी रखता है आठ परंतु वह उमर्ती हुई धारा से उसके स्थान का अंध कर देगा और अपने शत्रूओं को खदेड कर अंधकार में भगा देगा नौ तुम यहोवा के विरुद्ध क्या कल्पना कर रहे हो, वह तुम्हारा अंत कर देगा, विपत्ती दूसरी बार पढ़ने ना पाएगी दस्क्यों की चाहे वे कांटों से उल्जे हुए हो और मदीरा के नशे में चूर भी हो, तो भी वे सूखी खूटी के समान भस्म किये जाएंगे ग्यारा तुझ में से एक निकला है, जो यहोवा के विरुद्ध कल्पना करता और नीच्टा की युक्ती बांधता है बारा यहोवा यों कहता है, चाहे वे सब प्रकार से सामर्थी हों और बहुत भी हों, तो भी पूरी रीती से काटे जाएंगे और शून यहो जाएंगे मैंने तुझे दू, ख़द दिया है, परन्तु फिर ना दूंगा तेरा क्योंकि अब मैं उसका जुआ तेरी गर्दन पर से उतार कर तोड़ डालूंगा, और तेरा बंधन फार डालूंगा चौदा यहोवा ने तेरे विशय में यह आग्यादी है, आगे को तेरा वंश न चले, मैं तेरे देवालेओं में से धली और गड़ी हुई मूरतों को काट डालूंगा, मैं तेरे लिए कबर खोदूंगा, क्योंकि तू नीच है पंद्रह देखो, पहारों पर शुभसमाचार का सुनाने वाला और शांती का प्रचार करने वाला आ रहा है अब है यहुदा, अपने पर्व मान और अपनी मन्नते पूरी कर, क्योंकि वहोच्छा फिर कभी तेरे बीच में होकर न चलेगा, वह पूरी रीती से नश्ट हुआ है अध्याए दो, नीनवे का पतन, एक सत्यानाश करने वाला तेरे विरुद्ध चड़ाया है गर को द्रिल कर, मार्ग देखता हुआ चौकस रह, अपनी कमर कस अपना बलबड़ा दे दो यहोवा याकूब की बढ़ाई इस्राइल की बढ़ाई के समान जियों कित्यों कर रहा है क्योंकि उजारने वालों ने उनको उजार दिया है और दाखलता की दालियों का नाश किया है तीन उसके शूरवीरों की धाले लाल रंग से रंगी गई और उसके योध्धा लाल रंग के वस्त्र पहिने हुए है तैयारी के दिन रथों का लोहा आग के समान चमकता है और भले हिलाए जाते है चार रत सडकों में बहुत वेग से हांके जाते और चौकों में इधर उधर चलाए जाते हैं वे मशालों के समान दिखाई देते हैं और उनका वेग बिजली का सा है पांच वह अपने शूरवीरों को स्मरन करता है वे चलते चलते ठोकर खाते हैं वे शहर पनाह की और फुर्ती से जाते हैं और काट का गुम्मत तयार किया जाता है छेह नहरों के द्वार खुल जाते हैं और राजभवन गलकर बैठा जाता है साथ हुसेब नंगी करके बधुआई में ले ली जाएगी और उसकी दासियां छाती पीटती हुई पिंडुकों के समान विलाब करेंगी आठ नीनवे जब से बनी है तब से तालाब के समान है तो भी वे भागे जाते हैं और खड़े हो खड़े हो ऐसा पुकारे जाने पर भी कोई मूह नहीं मोरता नौचांदी को लूटो, सोने को लूटो, उसके रखे हुए धन की बहुतायत और वैभव की सब प्रकार की मनभावनी सामगरी का कुछ परिमान नहीं दस वह खाली, छूची और सूनी हो गई है मन कच्चा हो गया और पाव कापते हैं और उन सबों की कटियों में बड़ी पीरा उठी और उन सबों के मुख का रंग उढ़ गया है ग्यारा सिम्हों की वहमांद और जवान सिंग के आखेट का वस्थान कहां रहा जिसमें सिंग और सिंगनी अपने बच्चों समेद बेखटके फिरते थे बारा सिंग तो अपने बच्चों के लिए बहुत आहेर को फारता था और अपनी सिंग्नियों के लिए आहेर का गला घोंट घोंट कर ले जाता था और अपनी गुफाओं और मांदों को आहेर से भर लेता था तेरा सेनाओं के यहोवा की एहवानी है, मैं तेरे विरुद्ध हूँ और उसके रतों को भस्म करके धुए में उड़ा दूँगा और उसके जवान सिंग सरीखे वीर तलवार से मारे जाएंगे मैं तेरे आहिर को प्रिथवी पर से नश्ट करूंगा और तेरे दूतों का बोल फिर सुनाना जाएगा अध्याए तीन एक हाए उस हत्यारी नगरी पर वहतो चल और लूट के धन से भरी हुई है लूट कम नहीं होती है दो कोड़ों की फटकार और पहियों की घल घलाहा ठोर रही है घोड़े कूटते फानते और रत्व चलते चलते हैं तीन सवार चड़ाई करते तलवारें और भाले बिजली के समान चमकते हैं मारे हुऊं की बहतायत और शवों का बढ़ा धेर है मुर्दों की कुछ गिंती नहीं लोग मुर्दों से ठोकर खाखा कर चलते हैं चार यह सब उसती सुंदर वेश्या और निपुन टोनहिन के छिनाले की बहतायत के कारण हुआ जो छिनाले के द्वारा जाती-जाती के लोगों को और टोने के द्वारा कुल-कुल के लोगों को बेच डालती है पांच सिनाओं के यहोवा की एहवानी है मैं तेरे विरुद्ध हूँ और तेरे वस्त्र को उठा कर तुझे जाती-जाती के सामने नंगी और राजे-राजे के सामने नीचा दिखाऊंगा छेह मैं तुझ पर घिनोनी वस्तुएं फेक कर तुझे तुझ शकर दूनगा और सबसे तेरी हसी कराऊंगा साथ जितने तुझे देखेंगे सब तेरे पास से भाग कर कहेंगे नीनवे नश्ठ हो गई कौन उसके कारण विलाप करे हम उसके लिए शांती देने वाला कहां से धून्ड कर ले आएं आठ क्या तुझ अमोन नगरी से बढ़कर है जो नहरों के बीच बसी थी और उसके चारों और जल था और महांद उसके लिए किला और शहर पनाह का काम देता था नौकूश और मिस्री उसको अनगेनित बल देते थे पूत और लूबी तेरे सहायक थे दस तो भी लोग उसको बधुआई में ले गए और उसके निन्हे बच्चे सडकों के सिरे पर पटक दिये गए और उसके प्रतिष्थित पुरुशों के लिए उन्होंने चिठी डाली और उसके सब रईस बेडियों से जकड़े गए ग्यारह तू भी मतवाली होगी, तू घबरा जाएगी, तू भी शत्रू के डर के मारे शरन का स्थान ढूंदेगी बारह तेरे सब गड़ ऐसे अंजीर के व्रिक्षों के समान होंगे जिन में पहले पक के अंजीर लगे हो यदि वे हिलाए जाएं तो फल्खाने वाले के मुह में गिरेंगे तेरा देख, तेरे लोग जो तेरे बीच में हैं, वेस्त्रियां बन गए हैं तेरे देश में प्रवेश करने के मार्ग तेरे शत्रूं के लिए बिलकुल खुले पड़े हैं और रुकावर की छड़ें आग का कौर हो गई हैं चौदा घिर जाने के दिनों के लिए पानी भर ले और गड़ों को अधिक द्रिल कर की चड़ में आकर गारा लताड और भठे को सजा पंद्रा वहां तू आग में भस्म होगी और तलवार से तू नश्ट हो जाएगी वह यलेक नामक टिड़ी के समान तुझे निगल जाएगी यद्यपी तू अर बे नामक टिड़ी के समान अनगिनित भी हो जाए सोलह तेरे व्यापारी आकाश के तारागं से भी अधिक अनगिनित हुए तिड़ी चड़ करके उड़ जाती है सत्रह तेरे मुकुधारी लोग तिड़ीयों के समान और तेरे सेनापती तिड़ीयों के दलों सरीखे ठहरेंगे जो जाड़े के दिन में बाड़ों पर तिकते हैं परन्तु जब सूर्य दिखाई देता है तब भाग जाते हैं और कोई नहीं जानता कि वे कहां गए अठारा है अश्शूर के राजा तेरे ठहराए हुए चरवाहें उंकते हैं तेरे शूर्वीर भारी नींद में पढ़ गए हैं तेरी प्रजा पहारों पर तितर बितर हो गई है और कोई उनको फिर इकठा नहीं करता उन्नीस तेरा घाव न भर सकेगा तेरा रोग असाध्य है जितने तेरा समाचार सुनेगे वे तेरे उपर ताली बजाएंगे क्योंकि ऐसा कौन है जिस पर तेरी लगातार दुष्टता का प्रभाव न पढ़ा हो